जहार्खण में सहायक आचारे के नुक्ती का रास्ता साप होगी अब 26,000 एक पदों पर सहायक आचारे के नुक्ति अब भी है नौकरी के इंतजार में तो जान लीजी आदालत का ये फेसला जहार्खण में जल्दी मिलेगी आपको नौकरी सरकारी विभाग में न्यूक्ती की प्रक्रिया होगी आरंब JSSC लेगी भरती शुरू कर दीजिये तैयारी जारकर में सहायक सिक्षकों की न्यूक्ती की प्रक्रिया का रास्ता साप हो गया है जल्दी 26,000 पदों पर न्यूक्ती की जाने वाली है अदालत ने इस मामले पर बड़ा फैसला सुनाया है असल में सहायक आचारे न्यूक्ती प्रक्रिया पर लगी रोग को हाईकोर्ट ने हटा दिया है अब आवेदन प्रक्रिया आरंब की जा सकीगी गौर्तल भै के न्यूक्ती में पारा सिक्षकों को 50 फिजदी आरक्षन दिये जाने को लेकर आदालत में चुनोती दी गई थी चुनोती देने वाले बहादूर महतों की याचिका पर सुनवाई करते हुए कोट ने विग्यापन पर रोक लगाई थी जारकन करमचारी चैन आयोक की ओर से 26,000 पदों पर सहायक सिक्षकों की न्यूक्ती प्रक्रिया फिर सुरू होगी पिछली बार न्यूक्ती प्रक्रिया में बियारपी-सीरपी को 50 फिजदी आरक्षन नहीं दिये जाने को लेकर याचिका दैर की गई थी जिस याचिका पर चीफ जस्टिस संजे कुमार मिस्रा की अध्यक्षता वाली खंड़ पीट में सुनवाई हुई अधालत के तरब से आदेश दिया गया की पार्तियों के लिए 100 सीट रिजब रखे द्रसल साल 2022 में बनी सहायक आचारे न्युक्ती नियमावली 2022 में सिक्षा विभाग में समीदा पर काम कर रहे करमियों को 50 फिजदी आरक्षन देने की बात थी जिसे सरकार ने साल 2023 में बनी नई और संसोजित नियमावली से हटा दिया इस संसोधित नियमावली में अपकेवल पारा सिक्षकों को ही सहायक आचारे न्यूक्ती में 50 फिजदी अरक्षन देने का प्राबधान है। इस दैरे में वो करमचारी नहीं आते हैं जो समीदा पर सिक्षा विभाग में काम कर रहे हैं और अब सहायक सिक्षक न्यूक्ती प्रक्रिया पर लगी रोग हटा ली गई है। हाइकोट ने संसोधित फैसले में जारकन राज करमचारी चैन आयोक को याचिका दाखिल करने वाले पार्तियों के लिए 100 सीटे रिजब रखने का निर्देश देते हुए जारकन हाइकोट ने न्यूक्ती विग्यापन पर लगी रोग हटा ली है। पत्त के लिए आपका DLA या B8 पास होना जरूरी है। 100% waterproof and fireproof, 10 साल guarantee के साथ, साथी वाल पैनलिंग, फॉल सेलिंग, दिवारों पर वाल पेपर, डिजाइनिंग भी उपलब्द है। अब घर दिखेगा स्वर्ग जोयसा। हमारा पता गोधी पोखर, गांधी नगर गोड़ा, मोबाइल नंबर 7004-171-896